आज मैं आपके साथ कटहल की सब्ज़ी की रेसिपी शेयर करूँगी, जिसे आप बहुत ही कम मेहनत में और कम टाइम में बना के तैयार कर सकते हैं और बहुत ही टेस्टी बना सकते हैं। अगर इस तरीके से बनाएँगे ना तो बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट बनेगी आपकी कटहल की सब्ज़ी। तो कटहल की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कटहल ली है और इसे कट कर लिया है। आप कट कर भी में टुकड़े अपने हिसाब से कर सकते हैं, छोटे या बड़े, जैसे पीसेस आपको पसंद हो वैसे पीसेस आप इसके कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर मीडियम साइज़ के किए हैं। अब चलते हैं गैस की तरफ़। तो यहाँ पर मैंने गैस पर कढ़ाई रख ली है और उसमें दो चम्मच भर के ऑयल डाल दिया है। ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे। तो ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। अब इसमें हम जो कटहल कट करके हमने रखी थी वो डाल देंगे। तो ये कटहल इसी में डाल देंगे। जब भी आप कटहल की सब्ज़ी बनाएँ तो कटहल को पहले फ्राई करना चाहिए ऑयल में। अगर हम फ्राई नहीं करेंगे तो ये कटहल आपस में चिपकेगी और अच्छी नहीं बनेगी। तो आप जब भी बनाएँ, पहले ऑयल में इसे अच्छे से फ्राई करें। फ्राई करने पर ही कटहल अच्छी बनती है और स्वादिष्ट भी बहुत लगती है। जैसे ही आप सूखी सब्ज़ी बनाएँ या ग्रेवी वाली बनाएँ, जैसे ही आपको पसंद हो वैसे सब्ज़ी आप बनाएँ, तब भी आपको ऑयल में फ्राई करना है। कोई सी भी बना लीजिए, चाहे सूखी वाली बना लीजिए या ग्रेवी वाली बना लीजिए, जैसे भी बनाना चाहें वैसे बना सकते हैं आप। लेकिन इसमें सबसे पहले ऑयल में फ्राई करना ज़रूरी होता है। हम इसे पाँच से दस मिनट ऑयल में फ्राई करेंगे, ये अच्छे से ऑयल में फ्राई हो जाएगी, बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगी। तो बढ़िया से चलाते हुए, मिक्स करते हुए इसे फ्राई करना है हमको और मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे इसको। फ्लेम को हाई नहीं रखनी है, इस बात का आप ध्यान रखें। अगर फ्लेम को हाई रखेंगे ना तो ये जल जाएगी। तो इसे हमेशा जब भी आप फ्राई करें तो गैस की फ्लेम को मीडियम ही रखें। और ये सब्ज़ी जो हम कटहल की बनाते हैं ना, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। और आप इस तरीके से बनाएँगे ना तो आपकी सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बन के तैयार होगी। तो आप एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाएँ। तो हमारी जो कटहल है वो फ्राई हो चुकी है। इसको हम एक बर्तन में निकाल लेते हैं। अब उसी कढ़ाई में हम एक चम्मच भर के ऑयल लेंगे और इसमें हम मसाले को फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर मैंने तेल को गर्म होने दिया। अब इसमें एक चम्मच भर के डाल दिया है जीरा। जीरे को अच्छे से फ्राई होने देते हैं, बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो जाए। अब इसमें डालेंगे हम यहाँ पर कटा हुआ प्याज। तो यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं। आप प्याज अपने हिसाब से ज़्यादा कम कर सकते हैं और इन्हें मैंने बड़े बड़े टुकड़ों में कट किया है। आप चाहें तो छोटे छोटे भी कर सकते हैं। इसको भी बढ़िया से चलाते हुए फ्राई करेंगे हम। जब तक ये गोल्डन ब्राउन नहीं हुआ तब तक इसी तरीके से चलाते हुए फ्राई करेंगे। सब्ज़ी में प्याज का पकना बहुत ज़रूरी होता है। अगर प्याज कच्चा रह जाए तो सब्ज़ी में वो टेस्ट नहीं आता। आप किसी भी चीज़ की सब्ज़ी बनाइए, लेकिन प्याज को अच्छे से ही फ्राई कर, करना चाहिए। अब मैंने यहाँ पर डाल लिया है अदरक, लहसुन और मिर्च का पेस्ट। इसे मैंने दरदरा कूट लिया था। आप चाहे तो कट करके भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर दरदरा कूट कर ही डाला है। दो से तीन हरी मिर्ची ली थी और लहसुन की कलियाँ ली थी। लहसुन पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालें, ना चाहें तो ना डालें। यहाँ पर मैं ले रही हूँ दो मीडियम साइज़ के कटे हुए टमाटर। इनको भी मैंने बड़े बड़े टुकड़ों में कट कर लिया था और इनको इसी में डाल के अच्छे से फ्राई करेंगे। टमाटर अच्छे से फ्राई करना है हमको, पूरी तरीके से सॉफ्ट हो जाने चाहिए। आप अगर ग्रेवी वाली बना रहे हैं तो आप इनकी ग्रेवी बनाकर भी डाल सकती हैं। मैं ग्रेवी वाली नहीं बना रही हूँ यहाँ पर तो मैंने इन्हें बड़े बड़े टुकड़ों में कट करके डाला है। स्वाद अनुसार नमक डाल लेंगे। नमक डालने से जो टमाटर हैं वो जल्दी गल जाएँगे। तो हमने यहाँ पर नमक पहले ही डाल लिया है और जो मसाले हैं उन्हें हम बाद में ऐड करेंगे। तो इन्हें अच्छे से चलाते हुए फ्राई कर लेते हैं। तो टमाटर अच्छे से गल गए हमारे, आप देख सकते हैं। अब इसमें हम मसाले ऐड कर लेंगे यहाँ पर। तो मसालों में मैंने एक चम्मच भर के लाल मिर्च ली है। थोड़ी सी यहाँ पर हल्दी डालेंगे हम। अगर आप तीखा ज़्यादा खाते हो तो आप मिर्च दो चम्मच भी ले सकते हैं और कम खाते हो तो कम भी कर सकते हैं। एक चम्मच भर के धनिया पाउडर और एक चम्मच भर के गरम मसाला डाल लेंगे यहाँ पर हम। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चलाते हुए मिक्स करना है हमको और थोड़ी देर के लिए और फ्राई करेंगे तो मसाले अच्छे से पक जाएँ हमारे। तो चलाते हुए फ्राई करेंगे हम इनको। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी सी ग्रेवी बन गई वैसे हमारी। आप इस तरीके से कटहल की सब्ज़ी बनाएँगे तो आपकी कटहल की सब्ज़ी बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार होगी। तो एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाएँ। अब इसमें जो हमने कटहल फ्राई करके रखी थी वो डाल दूँगी मैं। और गैस की फ्लेम को हमें लो ही रखनी, हाई नहीं रखनी बिल्कुल भी। अब इसे भी बढ़िया से चलाते हुए फ्राई करेंगे। अच्छे से जो मसाले हैं इनका सबका टेस्ट इस कटहल में आ जाए। तो बढ़िया से चलाते हुए फ्राई करना है हमको। तो यहाँ पर मैं चलाते हुए फ्राई कर रही हूँ। आप देख सकते हैं कितनी अच्छे से बनकर तैयार हुई हमारी ये कटहल की सब्ज़ी। तो एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाइए ये कटहल की सब्ज़ी। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी। इस सब्ज़ी में बनाने में हमें ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगती, बहुत ही कम टाइम में बन के तैयार हो जाती है कटहल की सब्ज़ी। तो एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाएँ और वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस तरीके से एक बार ज़रूर बनाएँ कटहल की सब्ज़ी। इस तरीके से बनाएँगे तो सभी को पसंद आएगी, बच्चे भी पसंद करेंगे और बड़ों को सभी को ही पसंद आने वाली है। और कटहल की सब्ज़ी तो बहुत ही टेस्टी लगती है सभी को, तो एक बार से ज़रूर बनाएँ। और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।